जोहार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि झारखंड में अब सी टेट पास अभ्यर्थी फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, फॉर्म भराना चालू है और 23 जनवरी तक फॉर्म भरी जाएगी। और दोस्तों, इसको लेकर काफ़ी प्रश्न आप सभी के हैं और मेरे पास लगातार मैसेज आ रहे हैं, whatsapp, टेलीग्राम से लेकर यूट्यूब में चारों तरफ ही प्रश्न आ रहे हैं दोस्तों। और इस वीडियो में मैं आप सभी के प्रश्नों का जवाब देने जा रहा हूं। जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है सभी का जवाब दे रहा हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब नहीं करते हो तो कैसी इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, पहला जो प्रश्न आप लोगों का आ रहा है वो है दोस्तों कि पेपर वन और टू में क्या रखें। ये सभी छात्रों का कंफ्यूजन है दोस्तों, और यहाँ पर क्या कंफ्यूजन हो रहा है वो पहले जानिए। देखिए, यहाँ पर एक्चुअली प्रॉब्लम ये आ रहा है कि छात्र सोच रहे हैं कि पेपर वन में जो रखें उसी को पेपर टू में रख देते हैं। एक्चुअली ये इसलिए ऐसा करना चाहते हैं क्योंकि एक ही पेपर रखेंगे तो उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, आपका पेपर वन में आपको मातृभाषा के अनुसार रखने बोला गया है कि आपने टेंथ जब लिखा था उस टाइम मातृभाषा के अनुरूप आपको रखने के लिए कहा गया है। लेकिन दोस्तों, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि पेपर वन में आप कोई भी लैंग्वेज को रख सकते हो, लेकिन जब वहां मातृभाषा का उल्लेख है और लिखा है कि आपका मैट्रिक में जो था उसके अनुसार रखना है, उसके अनुरूप रखना है, तो आप तीस परसेंट मार्क्स के लिए के लिए आप रिस्क मत लो, ठीक है। यानी मेरे कहने का मतलब है, मेरे कहने का मतलब ये है कि दोस्तों आपको तीस नंबर ही लाना है, ठीक है। आप हिंदी रख लो या इंग्लिश रख लो, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, हिंदी रख लो या इंग्लिश रख लो, आप तीस परसेंट मार्क्स ला लोगे। तो इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज़न मत क्रिएट करो। यहाँ पर काफ़ी छात्र कह रहे हैं कि हम इसमें खोरठा रख लेते हैं, ठीक है। आपका पेपर वन में यानी आपका मैट्रिक में खोरठा नहीं भी था, लेकिन काफ़ी छात्र रखना चाहते हैं, तो ऐसे नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ नहीं लिखा है, उसमें बस ये लिखा है मातृभाषा के अनुसार होना चाहिए, आपका टेंथ के अनुसार होना चाहिए। तो टेंथ में यदि खोरठा है तो ही रखें दोस्तों, बाकी बात आप चाहे तो रख भी सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पे रखें। वहाँ पर जब आप फॉर्म भरते हो तो वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसलिए आप रख सकते हो। लेकिन मेरी मानो तो मैं यही कहूँगा कि आपका मैट्रिक में जो भी लैंग्वेज पेपर है वही रखें, ठीक है। रखने का तो रख सकते हो, लेकिन मैट्रिक में जो भी है, इंग्लिश, हिंदी या बांग्ला जो भी है रखे दोस्तों, ठीक है। मान लीजिए आप हिंदी रख लेते हो तो हिंदी में मात्र तीस नंबर नहीं ला सकते हो यार, बताओ तो, तो फिर तुम कैसे आगे पेपर थ्री लिखोगे। हिंदी में आप तीस नंबर ज़रूर लाओगे दोस्तों सौ मार्क्स में, तो आप हिंदी या इंग्लिश रख लो, या बांग्ला रखे थे तो बांग्ला रख लो, या कुछ लोग संस्कृत रखे तो संस्कृत रख लो, तीस नंबर ला लोगे। तो ये कन्फ्यूजन अपना दिमाग से हटा दो। का और भी एक क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों, बीएड वाले क्या एक से पाँच में भरेंगे? यहाँ पर एक बहुत बड़ी दिक्कत आ रही है दोस्तों, क्योंकि बीएड को सुप्रीम कोर्ट ने कक्षा वन टू फाइव के कक्षा वन वन टू फाइव से इन्हें अमान्य घोषित कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है दोस्तों, आप लोग ध्यान दीजिएगा, सुप्रीम का सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और इसको मानना ही पड़ेगा किसी भी तरह से। आपको फॉर्म भरने का यहाँ मौका दिया जा रहा है, झारखंड में फॉर्म भरने का ऑप्शन है और उसमें कहा जा रहा है कि आपका अपॉइंटमेंट जब होगा, जॉब हो जाएगा, उसके बाद आपका आ, आपका एक या दो साल के अंदर आपको छः महीने का ब्रिज कोर्स करना है। जबकि ये जो ब्रिज कोर्स होता है दोस्तों अब कहीं नहीं होता है, क्योंकि एनसीटीई ने इसे अमान्य घोषित कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने अमान्य घोषित कर दिया है और अब कहीं ब्रिज कोर्स नहीं होता है। तो मेरी मानो तो जितने भी बीएड पास अभ्यर्थी हैं कक्षा वन टू फाइव में नहीं भरे और भरना चाहते हो तो अपने रिस्क में भरें। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, बाद में ऑर्डर आ जाएगा और कहा जाएगा कि आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं हो और आपको अमान्य घोषित कर दिया जाएगा, तब हमें मत बोलना भाई, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा क्वेश्चन आप लोगों का कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं, बीएड वाले कौन सा ऑप्शन टिक करें? एक कमेंट आ रहा है दोस्तों, बीएड वाले कौन सा ऑप्शन टिक करें? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, 2016, ठीक है, 2016 से पहले एक वर्ष का बीएड होता था, ठीक है, एक वर्ष का बीएड होता था, इसलिए अभी आ, मतलब कि इस, आ, सिर्फ 2016 वाले फॉर्म भरे थे पहले, तो यहाँ पर टू वर्षीय बीएड का ऑप्शन नहीं दिया गया था, दो वर्षीय बीएड का ऑप्शन नहीं दिया गया था, इसलिए ऑप्शन नहीं आया है दोस्तों। एक वर्षीय बीएड और, और स्पेशल एजुकेशन का ऑप्शन है। तो यहाँ पर छात्रों ने Jssc ऑफिस उस दिन गया था, उसमें काफ़ी छात्रों ने कहा भी कि ऑप्शन नहीं है, तो ऑप्शन अभी नहीं आया है दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन नहीं आया है। और इस बात को लेकर हम लोग Jssc ऑफिस गए थे और आप लोग मेरी मानो तो आप लोग उसी ऑप्शन को मार दो, ठीक है, वह एक वर्षीय बीएड का ऑप्शन डाल दो, क्योंकि सबको पता है कि अब दो वर्षीय बीएड होता है, पहले एक वर्षीय होता था, अब दो वर्षीय बीएड होता है, वो सबको पता है, सरकार को भी पता है और सभी को पता है। तो अभी मैं बता दूं, ठीक है, एक वर्षीय बीएड या स्पेशल एजुकेशन जो है यही वाला डाल दो, इसी ऑप्शन में आप लोग टिक मार दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है और आगे बढ़ जाओ। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों अभी आप फॉर्म भर रहे हो, ठीक है, फॉर्म भर के रखो और फिर आपका 24 तारीख को एडिट हो जाएगा, ठीक है, 24 तारीख को एडिट का ऑप्शन मिलेगा। और अगर आपको ऑप्शन Jssc की तरफ से दे दिया जाता है तो आपको एडिट करने का भी ऑप्शन दिया जाएगा। और अभी आप फॉर्म भर रहे हो तो उसी ऑप्शन को अभी चूज कर लें। याद रखें दोस्तों, आप लोग बार बार कमेंट करते हो, आप उसी को डा-, डाल दें, अभी एक वर्षीय बीएड को ही डाल दें।
ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 2016 से पहले एक वर्षीय होता था, अब दो वर्षीय हो गया, तो ये सबको पता है। आपका फॉर्म नहीं रिजेक्ट होगा और आप अगर पास हो गए तो आपको मान्य घोषित किया जाएगा। ये Jssc की गलती है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझ में आ गया। आपको एक वर्षीय वाला में ही ओके कर देना है और बाद में एडिट का ऑप्शन आएगा तो उसमें आप सुधार कर लेना अगर Jssc ऑप्शन देता है तो, क्योंकि अगर वो ऑप्शन ही नहीं देगा तो आपको यही भरना पड़ेगा। तो आप एक वर्षीय वाला में ही ओके मार के आगे बढ़ जाना, ठीक है। तो ये आप लोगों का कंफ्यूजन खत्म। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं दोस्तों, अगर आपने पेपर टू में खोरठा रखा है तो हमारा नोट्स लेना नहीं भूलें। आप वेट के लिए यदि खोरठा पेपर रखे तो ज़रूर हमारे whatsapp नंबर पर संपर्क करें और तुरंत ले लें। और दोस्तों ज़्यादा दिन नहीं है एग्जाम, तुरंत ले लें दोस्तों, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आप लोगों का और एक क्वेश्चन आता है दोस्तों, जाति अवाच्य कब तक लगेगा, ठीक है, जाति अवाच्य कब का लगेगा। तो देखिए दोस्तों का जो प्रश्न आता है कि जाति आवासीय कब का लगेगा। देखिए पहले तो मैं बता दूं, जाति आवासीय अभी जब फॉर्म भरते हैं उस टाइम कुछ भी नहीं मांगा जा रहा है। और यहाँ पर आपका ऑप्शन है दोस्तों, अगर 2016 तक का यदि आपके पास सर्टिफिकेट है तो एसडीओ लेवल का होना चाहिए, ठीक है, एसडीओ लेवल का होना चाहिए। और दोस्तों आपका 2019 या उसके बाद का है, 2019 या उसके बाद का है तो आपका दोस्तों सीओ लेवल का भी चलेगा, यानी अंचलाधिकारी के लेवल का भी आपका चलेगा, ठीक है। 2019 के बाद का है तो आपका सीओ लेवल का भी चलेगा, यानी अंचलाधिकारी का चलेगा। लेकिन 2016 का यदि आपके पास अंचलाधिकारी है तो ये नहीं चलेगा, आपको एसडीओ लेवल का चलेगा। और अभी भी आप लोग बनाने देना चाहते हो तो दे दो, अभी फॉर्म भरते टाइम कुछ नहीं मांगा जा रहा है और ना ये, और उसमें ये भी नहीं कहा जा रहा है कि जाति आवासीय फॉर्म भरने से पहले का बना हुआ होना चाहिए। काफ़ी छात्र कमेंट करते हैं कि फॉर्म फॉर्म भरने से पहले का बना हुआ होना चाहिए, तो देखिए दोस्तों नोटिस में कहीं ऐसा नहीं लिखा है कि फॉर्म भरने से पहले होना चाहिए, जबकि पहले जो नोटिस निकला था दोस्तों Jssc सीजीएल, इससे पहले 2019 में जब सिर्फ झारखंड वाले भर सकते थे उस टाइम लिखा था दोस्तों कि पहले का बना हुआ होना चाहिए, लेकिन अभी के नोटिफिकेशन में कुछ नहीं लिखा होना चाहिए, कब का बना होना चाहिए कब का नहीं। तो आप लोग बना लेना दोस्तों, अभी भी बनाएगा बनाओगे तो चलेगा, ठीक है। तो ये आप लोगों का प्रॉब्लम ख़त्म। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, N I O S D El Ed का क्या होगा, यहाँ पर मैं बता दूँ, यहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आया है दोस्तों कि N I O S D El Ed वालों को अमान्य घोषित कर दिया गया है, यानी 18 महीने का जो डी एल एड है इसमें अमान्य घोषित होगा। लेकिन काफ़ी छात्र आप लोग किए होंगे एन आई ओ एस से, तो मैं आप सभी को बोल देना चाहता हूँ, आप लोग भरना चाहते हो तो भर दो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है दोस्तों, आप लोग पास भी कर जाओगे तो कभी ना कभी आप लोगों को इसे आपका नियुक्ति को रद्द कर दिया जा सकता है और कर ही दिया जाएगा दोस्तों। बाकी बात आप लोग इसको लेकर काफ़ी छात्र Jssc भी पहुंचे थे, अब देखते हैं क्या कुछ होता है। लेकिन आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, N I O S D El Ed को बाहर कर दिया गया है, बिहार में भी बाहर कर दिया गया है और पूरे भारत में अब N I O S D El Ed मान्य नहीं है दोस्तों। और मान्य सिर्फ उनके लिए है, N I O S D El Ed मान्य भी है तो उनके लिए जो पहले से टीचर है, यानी जो पढ़ा रहे हैं, ऑलरेडी पढ़ा रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए कोई टीचर है और पढ़ा रहा है, यानी सरकारी टीचर, ऐसा प्राइवेट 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 का नहीं चलेगा, वो ऑलरेडी पढ़ा रहा है, टीचर में नियुक्त है, तो उसके लिए N I O S D El Ed मान्य होगा, सबके लिए नहीं मान्य होगा। इसमें मैं एग्जांपल में देता हूँ पारा टीचर, जो झारखंड का पारा टीचर है उसके लिए मान्य है, आपके लिए जो स्टूडेंट है और जो एन आई ओ एस से डी एल एड किया है उसके लिए ये अमान्य हो गया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न आपका है दोस्तों, फॉर्म कैसे भरें, कब भरें। तो दोस्तों फॉर्म भरने में अभी काफ़ी दिक्कत हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग अच्छा से भरें और रात में बारह एक दो बजे तक जाग के भरें, ठीक है। दिन में सर्वर बहुत बिजी रहता है, रात को बारह एक बजे तक जागिए, ठीक है। बारह एक दो तीन या सुबह उठ के चार बजे आप फॉर्म भरिए, आप लोग आसानी से भर लोगे। और हड़बड़ी में गड़बड़ी मत करना, सही सही भरना, हाँ। और अगर पेपर टू में खोटा रखे हैं तो नोट्स ज़रूर ले लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और एक जो आप लोगों के मन में प्रश्न है आ, आता है ये कि इंटर में 45 परसेंट मार्क्स है लेकिन ऑप्शन नहीं है दोस्तों 45 परसेंट मार्क्स वाला, बहुत ही दुविधा की बात है। तो देखिए दोस्तों, झारखंड सरकार ने यहाँ पर 45 परसेंट वाला ऑप्शन नहीं दिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर रूल और रेगुलेशन जो सुधार हुआ था वो दे दिया गया था, ठीक है। तो मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ क्योंकि रूल रेगुलेशन का एक न्यू वीडियो बनाऊंगा। तो यहाँ पर मैं बता दूँ झारखंड सरकार ने ऑप्शन नहीं दिया है, लेकिन 45 परसेंट अगर आप एस टी, एस सी और ओ बी सी हैं तो 45 परसेंट मार्क्स भी है, तो आप लोग फिलअप कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। बाकी बात यदि आप जनरल कैटेगरी में हैं तो 50 परसेंट आपको लाना ही होगा, 50 परसेंट मार्क्स होना चाहिए इंटर में, तभी आप भर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों दो हज़ार, दो हज़ार दस को एक न्यू रूल आया था दोस्तों, एन सी टी ई की तरफ से एक गाइडलाइन जारी हुई थी 2010 में, उसमें 5 परसेंट छूट मिला था एस टी, एस सी और ओ बी सी को, ठीक है। तो ये 2010 के बाद जितने लोगों ने, जितने लोग हैं सभी के लिए ये रूल लागू हो गया, 5 परसेंट उन लोगों को डिस्काउंट मिल गया, ठीक है। लेकिन झारखंड सरकार की ये भूल कि झारखंड सरकार ने नोटिफिकेशन को सुधारा नहीं और वहाँ पर अभी तक लिखा हुआ नहीं है। अब आगे चलते हैं और आपको बताते हैं आठवां, आप लोग कौन कौन जिला से भरे, ठीक है। आप लोग कहते हैं दोस्तों कि हम कौन सा जिला से भरे, हमारे यहाँ सीट नहीं है। तो देखिए दोस्तों, ये दोस्तों एक स्टेट मेरिट लिस्ट इसमें जारी होगा, स्टेट में आपका बहाली होगा, आपका नंबर के अनुसार बहाली होगा, ठीक है। तो इसमें आप क्या करें कि अपना जिला पहले रखें, पहले फर्स्ट में अपना जिला रखें, उसके बाद जो भी पसंद आता है सभी जिला को डाल दें, ठीक है। आपको जहाँ मन लग रहा है, लेकिन सबको अपना ही जिला में रहना चाहता है, इसलिए आप लोग अपना जिला दें सबसे फर्स्ट ऑप्शन, उसके बाद दूसरा का जिला दें। या आप ऐसा भी कर सकते हो, जहाँ जहाँ ज़्यादा सीट है वहाँ वहाँ आप लोग पहले मारो, ठीक है। ये अपने हिसाब से मार लेना, ये मैं कहना चाहता हूँ, ठीक है। ये इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता आप, क्योंकि स्टेट मेरिट लिस्ट बनेगा, आप मार्क्स के अनुसार आपका जितना मार्क्स आएगा, और अगर आपका उस ज़िले में उस कटअप को पार कर रहे हो जो उस ज़िले के लिए रखा गया है, तो आप, आपको वहीं पर मिलेगा, सिंपल सा बात है।
तो यही थे दोस्तों कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न जो आप लोगों के मन में आते थे दोस्तों। और, और एक प्रश्न आता है वो भी मैं बता ही देता हूँ। यहाँ पर काफ़ी लोग कहते हैं कि सर मेरा इकोनॉमिक्स था, क्या मैं यहाँ पर सात पेपर आप लोगों को शायद मिल रहे हैं, तो सात पेपर में आप लोगों को कोई तीन या चार ऐसे कुछ रखने का है, तो हम किसको किसको रखें। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों को यहाँ पर कहीं नहीं लिखा कि आप को कौन कौन सा पेपर रखना है, तो इसमें आप जो भी रखना चाहते हो रख सकते हो। लेकिन मैं यही कहूँगा कि आपका जो मेन पेपर है, आपका जो आपने जो सब्जेक्ट लेके पढ़ा है वही रखोगे तो अच्छा रहेगा। बाकी बात आप अपना मर्जी से भर लेना, क्योंकि वहाँ ऑप्शन में नहीं लिखा है कि आपको कौन कौन ही ले। धन्यवाद फ्रेंड्स, और भी कुछ प्रश्न होगा जरूर कमेंट करें। धन्यवाद। और खोरठा का नोट्स जरूर ले लीजिएगा दोस्तों, नीचे लिंक दिया हुआ है, जाइए और whatsapp पे हमें मैसेज कीजिए। धन्यवाद।